दोस्तों आपने ये इमिजेस देखे हैं या फेड ये इमिजेस तो आप ये जो सारे इमिजेस देख रहे हो ये सब मिड जर्णी से नहीं बने हुए हैं तो फेड किस से बने हुए हैं तो आगए आप लोग तो जैसा कि आपको पता ही होगा दोस्तों कि डेली मार्केट में न तो पहले आप इस वीडियो को देख लो समझ लो कैसे कैसे यूज कर उसके बाद आनाम से आप उसको यूज करना इस लिस्ट में दोस्तों सेकेंड नमर वाला टूल आपका साड़ा काम आसान कर देगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने पहले टूल से जिसका की नाम है लै इंटरफेस आजाएगा यहां पर डिस्क्राइब यूर इमेज में आपको कैसा इमेज चाहिए वर्ट टाइप करना होगा तो मैं यहां पर सिंप्ली टाइप करता हूँ अ कैट इन मैन सूट उसके बाद सिंप्ली जेनरेट पर क्लिक कर देना है देखिए इमेज आ गया है इन इमेज में आपको थोड़ा बहुत मतलब यह फीका पन लगड़ा होगा तो इसमें इस टूल की गलती नहीं है इसमें हमारी गलती है क्योंकि हमने इस अच्छा प्रॉम्ट नहीं दिया तो इसी के साथ मैं आपको इंटर्ड्यूश करना साहता हूँ अपने सेकेंड टू से सारा काम करवा कर दिलवा देगा क्योंकि यह आपको आपके हिसाब से प्रॉम्ट जेनरेट करकर देता है उसके लिए देखिए दोस्तों सिंपली यहां पर इमेज वाले ऑप्सन पढ़ा जाएंगे उसके बाद ए आई आर्ट को क्लिक करेंगे यहां देखिए बहुत से है जैसे यहां आपको कैसा इमेज चाहिए फिर आपको उसमें कैसा चाहिए वह यहां पर आपकर सकते हैं फिर आपको कैसा इंवार्मेंट चाहिए वह बता सकते हैं इस आई टूल का दोस्तों सबसे बेस्ट पार्ट यह है कि यहां पर देखिए दोस्तों आपको इमेज कैस चाहिए जैसे फोटोग्राफिक मोड में चाहिए वाटर कलर में या ओएल पेंटेड या फिर पिक्साल 3D में तो वह आपसंस यहां पर दिये हुए तो सिंपली दोस्तों अब यहां पर हम सेम प्रॉम्ट को कॉपी करके और यहां पर पेस्ट कर देते हैं उसके बाद सिंपली को कपी कर लेता हूँ आप चाहूं तो यहां पर को कॉपी कर सकते हुए हैं पर पेस्ट कर देता हूं और फिर जैनुरेट पर क्ले करना आए यह ऐस्को डाउनलोड करने के लिए कीलिक करना या जाए फिर नॉर्मली अकाउंट क्रियेट कर लेना है अपने जीमेल के थूरू उसके बाद आ जाएंगे दोस्तों यहाँ पर AI Image Generate वाले उप्सन पर उसके बाद यह इंटरफेस आ जाएगा दोस्तों इसके लिएगी दोस्तों हमस्तों फिर उसके बाद यहाँ पर करेते हैं फिर कर यहाँ पर अगया है कि अपन मस्त image आया है इसी तरह हम अब fourth वाले prompt को भी copy करके देखते हैं simply तो इसमें आ जाते हैं और यहां से copy करते हैं इस prompt को और simply फिर से Leonardo AI पे आ करके और type a prompt पे पेस्ट कर देते हैं देखिए दोस्तो यह भी image काफी मस्त आया है इसको download करने के लिए simply दोस्तों यहां पे दिखे download का button दिया हुआ इससे download आप कर सकते हैं simply अब हमारा दोस्तों fourth tool है Adobe Firefly इसमें भी same दोस्तों first वाले link को click करना है उसके बाद अपने mail ID से simply sign in कर लेना है उसके बाद explore firefly beta पे click करना है फिर आपको ऐसा interface दिखाएगा तो यहां पे simply दोस्तों इस बार बनवाते हैں रियल रैविट भी cartoon boy कर देते हैं यहां पर इस बार करते हैं comic mode में फिर करते हैं create देखें दोस्तों must साढ़े prompt आ गया है इसमें से इस बार second वाले number वाले prompt को copy कर लिता हूँ दोस्तों और इसको simply जा करके यहाँ पेस्ट कर देना है, फिर कर देना है generate पे click, यह देखिए दोस्तो एक number image आया है, एकदम must लगड़ा है, आपर देखिए दोस्तो यहाँ पे icon है download करने का, यहाँ simply आप download कर सकते हैं, इसमें दोस्तो सिर्फ एकी problem है कि इसमें आपको watermark आ जाता है, त data started for free पे click कर देना है, उसके बाद अपने simply gmail id से अपना login कर लेना है, login करने के बाद दोस्तो सामने यह interface आजाएगा, यहाँ भी आपको prompt के लिए simply हम लोग चले जाते हैं, ग्रेविटी राइट वाले website पे, यहाँ simply हम लोग करते हैं type a man in a space, यहाँ करते हैं walking और यहाँ कर application और करते हैं create, मैं यहाँ पे दोस्तो simply second वाले को copy कर लेता हूँ और जा करके यहाँ पर paste कर देता हूँ, और फिर simply यहाँ generate पर click कर देना है, और यह देखिए दोस्तो आ गया masterpiece, को यहाँ से simply download कर सकते हैं और इसमें कोई watermark नहीं रहता है, अब देखिए दोस्तो अब यहा जब का इमेज आया है, यह इमेज बहुत मस्क लगड़ा है, और इसके देखिए इसकी quality भी काफी अच्छी है, और देखिए यहाँ पे कोई watermark नहीं सो कर रहा है, अगर दोस्तो आपको AI tools का use करके 3D photo वाला video बनाना है, तो आप इस वीडियो को देख सकते हो, तो बस दोस् तो मिलते हैं अगले वीडियो में, टाटा!